यह जो मैं छोटा सा वीडियो आपके समने पेश कर रहा हूं यह मेरा खुद का नहीं है मेरा दिली में एक दोस्त है कुकुम वाले को उसने मुझे फॉरवर्ड किया है लेकिन यह वीडियो देखने के बाद मेरा मेरे दिल को यह वीडियो चुगया इसलिए मैं आपके साथ यह वीडियो पेश करना चाहता हूं मुझे शेयर करना चाहता हूं कुछ ऐसा था मतलब exactly नहीं है बल कुछ ऐसा था कि अच्छा अदमी था है ना बहुत अच्छा अदमी था अरे कुछ ना कुछ तो कहना था ना उसके जनाजे में कुछ तो बोलना था ना अगर नहीं कहते तो जमाने को तुमारी अच्छाई पे शक हो जाता अच्छा बता हो अगर अच्छा था तो उसे अच्छाई का हिसाब क्यों नहीं दिया जब वो जिन्दा था हफते बर ते वो पूछ रहा था ना कभी उसके सवालों का जवाब क्यों नहीं दिया वो पूछता था कि मेरी जिन्दगी में दुख के सिवा और कुछ नहीं है तो हसके कह देते थे तु इसके सिवा कुछ और भी पूछे का क्या नहीं काश इसी हसी ठाके के सिलसले को तोड़ कर देखा होता काश के जितनी बार उसको अलविदा कहा है उसी रास्ते बे कभी मुड़कर उसको देख लिया होता कि वो वहाँ से कहा गया है वो घर नहीं जाता था अपनी गाड़ी किसी कोने में अंधेरे में खड़ा करके अकेला गाड़ी में बैठके रोया करता था केता था क्यों ये चारों तरफ दुख मेरे पीछे पड़ गया है रोता हूँ अपनी माँ को याद करता था कहता था माँ कितना दुख है क्यों मुझे इतना दुख मिल रहा है मा मैं अकेरा हूँ मा तुझे मुझे छोड़ की चले गई मा तुम सब लोग जानते थे ना कुछ दिनों से वो अलग-अलग सा रहता था दूर सा रहता था कहा तो था उसने मिलो मुलाकाते करनी है जो किसी और से ना कही वो तुम से बाते करनी है और तुम कहते थे लो यह फिर से शुरू हो गया दो तीन जोक्स वोटसअप कर देते थे और सोचते थे कि वो समल जाएगा अच्छा आदमी है ना समझ जाएगा काश उसे एहसास धिला दिया होता काश बिना वज़े गले लगा लिया होता अपने पास बिठा लिया होता काश यह जानते की हर रोज वो जान बूच कर बिना कुछ खाए बेयोश कैसे हो जाता है काश यह समझते की वो बोलते बोलते अचानक हमोश क्यों हो जाता है काश उसके लिए ही उसके साथ लड लिया होता उसी के घर की दिवारों से ज़्यादा काश उसके चेहरे को पढ़ लिया होता सिर्फ उसकी कबर से एक ही आवाद आएगी अब कि अगली बार मेरे जैसा अगर कोई मिल जाए तो उससे बाते करना, मुलाकाते करना, उसका दिल रखना उसके घर जाकर उसे तूफे देना और उस गंदे मानूस पंदे पांसी के पंदे को खिर्की से बाहर पैख देना, तब वो शायद जिन्दी जीने का होसला करेगा तब वो शायद खुश रहने का फैशला करेगा ये बाते हम सब जानते है हम सब को पता है पर आज कहना लाजमी था ताकि तुम किसी के घर जाके सफेद लिबास पहन कर ये ना तुम्हें कहना पड़े कि वो एक अच्छा अदमी था वो एक अच्छा अदमी था Thank you Sorry I got a little Thank you